Next topic is about the typhoid fever. इसको हम इंटेरिक फीवर भी कहते हैं। इसके अलावा इसकी डेफिनेशन क्या होती है? It is an acute systemic infection which is characterized by typical continuous fever for three to four weeks and there are the constitutional symptoms which include the malaise, anorexia, headache, relative bradycardia, involvement of lymphoid tissue. ठीक है, तो ये क्या होता है? एक्यूट सिस्टमिक इन्फेक्शन होता है जिसमें क्या होता है हमारे पास टिपिकल इसका क्या होता है कि तकरीबन एक माह तक कंटिन्यूस फीवर रहता है और साथ में पेशेंट फील करता है क्या क्या मलेज, एनोरेक्सिया, हेडेक, ठीक है, और ब्रेडिकार्डिया और इसके अलावा लिम्फॉइड टिश्यू की भी इन्वॉल्वमेंट हो जाती है। Next is the problem statement. इसमें यह है कि ज़्यादातर ये वैसे डेवलप्ड कंट्रीज़ में अनकॉमन है, डेवलपिंग कंट्रीज़ में कॉमन है। जैसे हमने कॉलरा की बात की थी क्योंकि पुअर सैनिटेशन होती है वहाँ पर, ठीक है, और वाटर सप्लाईज और इस तरह की चीज़ें जो हैं वो सब स्टैंडर्ड होती हैं। और अगर डेवलपिंग कंट्रीज़ की बात की जाए तो ये एशिया, अफ्रीका और लैटिन अमेरिका में होता है और पाकिस्तान और इंडिया में भी इसकी इसके केसेस जो होते हैं वो रिपोर्ट की गए हैं, आउटब्रेक्स जो हैं वो रिसेंट ईयर्स में देखी गई हैं। सिक्स मिलियन तकरीबन डेथ्स होती हैं annually, eleven to twenty million, जिसमें से ये देखा गया है कि इन केसेस में जो है तकरीबन डेथ्स जो हैं वो सिक्स हंड्रेड थाउजेंड तक होती हैं, ठीक है, वन सिक्सटी वन थाउजेंड तक। उसके बाद ये है कि रेजिस्टेंट स्ट्रेन्स हमारे पास भी इसके हैं। इसके अलावा ये है कि जो सोशियो इकोनॉमिक इम्पैक्ट होता है डिजीज़ का, that is huge because typhoid survivors may take several months to recover and resume work. तो उसकी वजह से क्या होता है, उनका सोशियो इकोनॉमिक इम्पैक्ट बहुत ज़्यादा है इस डिजीज़ का, because बहुत ज़्यादा टाइम लग जाता है टाइफॉइड के पेशेंट्स को कि वो रिकवर हों और अपना काम शुरू करें दोबारा से, ठीक है। तो it has an huge socio economic impact. Next हमारे पास आ जाता है epidemiological determinants which include the agent factors, host factors, environmental and social factors. Agent factors में यह है कि इसका जो एजेंट होता है वो साल्मोनेला टाइफाई होता है, साल्मोनेला पैराटाइफाई ए एंड बी होते हैं। Next is the reservoir of infection. तो रिजर्वायर इसका क्या होता है, मैन होता है, ठीक है। कैरियर्स की बात करें तो इसके जो कैरियर्स होते हैं वो हमारे पास चार तरह के नहीं होते बल्कि तीन तरह के होते हैं, ठीक है। इंक्यूबेशन कैरियर्स होते हैं, कन्वलेसेंट कैरियर्स होते हैं, क्रोनिक कैरियर्स होते हैं। इंक्यूबेशन कैरियर्स जो इनका इंक्यूबेशन पीरियड होता है वो तकरीबन दो हफ्ते का होता है, दस से चौदह दिन तक, ठीक है। और इसका जो कन्वलेसेंट कैरियर्स होते हैं वो हमारे पास एक्सक्रीट करते हैं तकरीबन सिक्स टू एट वीक्स तक। कन्वलेसेंट कैरियर्स अगेन रिपीटिंग क्या होते हैं, जो रिकवर कर जाते हैं, पहले उनको इन्फेक्शन था अब रिकवर कर गए हैं लेकिन अब कैरियर्स हैं, दूसरे को ट्रांसमिट कर रहे हैं। और क्रोनिक कैरियर्स होते हैं जो एक साल से ज़्यादातर देर, देर तक जो है वो बैक्टीरिया ट्रांसमिट कर रहे होते हैं, ठीक है। और क्रोनिक कैरियर्स आपको पता भी है कि टाइफाइड का कहाँ पर होता है, गॉल ब्लैडर में होता है, बिलियरी ट्रैक्ट में होता है। सोर्स ऑफ इन्फेक्शन आपको पता है कि faeces and urine of the केसेस एंड कैरियर्स होते हैं। इसके अलावा water, food, fingers and flies, ठीक है, ये सब होते हैं। सोर्स ऑफ इन्फेक्शन में आपके पास फाइव एफ्स आ जाते हैं, जिसमें हमारे पास फ्लाइज़ हैं, फूड है, फीसिस है, फिंगर्स हैं, ठीक है, and last one is of fomites, ठीक है, इनके थ्रू ये ट्रांसमिट होते हैं। इसके अलावा ये जो है एजेंट क्या होता है, ये सर्वाइव करता है आउटसाइड the body भी, जैसे कि हमने बात की फोमाइट्स वगैरह पर। वाटर में ये फोर्टी एट आवर्स तक रहता है और फीसिस में ये सेवेंटी डेज़ तक रहता है, ठीक है, और ये ह्यूमन पैरासाइट है। नेक्स्ट हमारे पास होस्ट फैक्टर्स आ जाते हैं, जिसमें एज है कि ये ज़्यादातर जिन एजेस में इफेक्ट करता है वो five to nineteen years of age में इन्फेक्ट करता है। सेक्स की अगर बात की जाए तो मेल्स के अंदर ज़्यादा कॉमन है टाइफाइड फीवर। इम्यूनिटी की बात की जाए तो इसमें सेल मीडिएटेड इम्यूनिटी होती है हमारी बॉडी में। इसके अलावा क्या है कि गैस्ट्रिक एसिड जो होता है वो भी एक बहुत अच्छी इम्यूनिटी है, जैसे कॉलरा के बारे में हमने पढ़ा था कि उसमें भी गैस्ट्रिक एसिड जो होता है वो इस बैक्टीरिया को किल कर देता है। इसके अलावा लोकल इंटेस्टाइनल इम्यूनिटी होती है जो कि होस्ट फैक्टर्स में आती हैं। इसके अलावा इन्वायरमेंटल एंड सोशल फैक्टर्स की बात की जाए तो इसमें जुलाई टू सितंबर ज़्यादा इन्फेक्शन होता है और वेदर जो है रेनी सीज़न याद रखना है, रेनी सीज़न में जब बारिशों का मौसम होता है जुलाई टू सितंबर, उसमें जो है ये वायरस ज़्यादा इफ़ेक्ट करता है, ठीक है, वायरस कह रही हूँ साल्मोनेला टाइफाइड बैक्टीरिया, ठीक है। इसके अलावा इसमें वो हमने देखा कि water, ice, food, milk and soil के थ्रू जो है इन्फेक्शन कॉज करता है। Vegetables grown in the sewage forms और washed in the contaminated water are positive health regard, ठीक है, हैजर्ड। वेजिटेबल्स अगर प्रॉपरली वॉश या कुक नहीं किए जाए तो उसकी वजह से ये ट्रांसमिट होता है। Then the open air defecation, urination, low standards of food, personal hygiene, ठीक है, इनकी वजह से भी ये इन्फेक्शन जो इन्वायरमेंटल फैक्टर्स है हमारे पास, ठीक है, जिनकी वजह से ये इन्फेक्शन होता है। उसके बाद इंक्यूबेशन पीरियड की बात की जाए तो इसका दो हफ्ते का होता है, तकरीबन दस से चौदह दिन का। मोड ऑफ ट्रांसमिशन मैंने आपको बता दिया, पाँच फाइव होते हैं, फाइव एफ्स होते हैं, ठीक है, वो हमारे पास हैं food, faeces, flies, fingers and fomites, ठीक है। इसके अलावा इन्होंने यहाँ पे फिगर बनाई हुई है, इसमें उन्होंने बताया हुआ है faeces and urine from the cases और कैरियर्स, ठीक है, वो हमारे पास कंटेमिनेट करती हैं वाटर, सॉइल, फ्लाइज, फिंगर्स को, जिसकी वजह से फूड्स रॉ और कुक्ड में वो जब जाते हैं तो उसकी वजह से mouths of the well persons, इस तरह से ये इन्फेक्शन होता है। इसको पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, बस मोड ऑफ ट्रांसमिशन आपके पास फाइव एफ्स होते हैं, याद रखने हैं। क्लिनिकल फीचर्स में वही है जो शुरू में बताया कि कंटिन्यूस फीवर रहता है, मलेज, हेडेक, कफ होता है, सोर थ्रोट होता है, एब्डोमिनल पेन, कॉन्स्टिपेशन। इसके अलावा अगर कॉम्प्लिकेशंस की बात की जाए तो इंटेस्टाइनल हेमरेज हो सकता है, इंटेस्टाइनल परफोरेशन हो सकती है, मैनी मोर कॉम्प्लिकेशंस, ठीक है। अब देख लेते हैं इसके कंट्रोल को, ठीक है, कि हमने कंट्रोल कैसे करना होता है टाइफॉइड फीवर को। तो इसमें थ्री हेडिंग्स में हम देखते हैं control of reservoir, control of sanitation and immunization, ठीक है। कंट्रोल ऑफ रिजर्वायर है मतलब इसका जो रिजर्वायर होता है उसको हमने कंट्रोल करना होता है। तो कंट्रोल ऑफ रिजर्वायर के लिए हमने केसेस को कंट्रोल करना होता है, ठीक है, और उनकी जो है।
उनके केसेस को, उनके कैरियर्स को कंट्रोल करना होता है, ठीक है। तो इसमें हम सबसे पहले केसेस की बात करते हैं तो ऑब्वियसली जो केसेस आते हैं उनको सबसे पहले तो हम अर्ली डायग्नोसिस, जैसे हमने कॉलरा के केस में पढ़ा था कि डायग्नोसिस हमने सबसे पहले करनी होती है। डायग्नोसिस हम कल्चर एंड ब्लड स्टूल्स करते हैं, ब्लड और स्टूल्स के कल्चर्स के थ्रू। फिर नोटिफिकेशन करते हैं हेल्थ अथॉरिटीज़ को। थर्डली हम आइसोलेट कर देते हैं पेशेंट को पकड़ के हॉस्पिटल में ताकि उसका ट्रीटमेंट सही तरह से हो सके। और ये बात याद रखनी है कि जब तक थ्री कंसेक्टिव स्टूल्स जो हैं उनका टेस्ट नेगेटिव नहीं आ जाता उसको हमने बाहर नहीं निकालना होता, अंदर कैद करके रखना होता है, ठीक है। फिर ट्रीटमेंट इसका आ जाती है तो हम ट्रीटमेंट इसकी एंटीबायोटिक्स के थ्रू करते हैं फ्लोरोक्विनोलॉन्स वगैरह के साथ। तो इसकी ड्रग ऑफ चॉइस है फ्लोरोक्विनोलॉन और 10 से 14 दिन तक हम इसकी ट्रीटमेंट करते हैं, ठीक है। फिर डिसइंफेक्शन करते हैं उसकी, हम डिसइंफेक्शन करते हैं स्टूल्स एंड यूरिन जो कि उसके सोर्सेज ऑफ इन्फेक्शन है, उनको डिसइंफेक्ट किया जाता है किसके साथ, five percent cresol for at least two hours, ठीक है। टू आवर्स तक हमने फाइव परसेंट क्रेसोल से उसकी जितनी भी यूरिन एंड स्टूल वगैरह हैं और चीज़ें हैं, क्लोज कंटेनर्स हैं, सॉइल क्लॉथ्स हैं, उन सबको हमने साफ़ करना होता है, ठीक है। इसके अलावा फॉलो अप प्लान यही होता है कि follow up examination of stool and urine should be done for at least three to four months after discharge of the patient, ठीक है। और फिर बारह बारह मंथ्स बारह महीनों बाद भी हमने जो है उसको दोबारा से चेक करना होता है, ठीक है, ताकि वो देखे कि इसको दोबारा से तो नहीं हो गया इन्फेक्शन, ठीक है। तो कंट्रोल ऑफ रिजर्वायर में हमने सबसे पहले केसेस पढ़ लिए, जिसमें सबसे पहले हमने अर्ली डायग्नोसिस किया, नोटिफिकेशन किया, आइसोलेशन की, ठीक है, और फिर ट्रीटमेंट की। ट्रीटमेंट के बाद हमने डिसइंफेक्शन की और फॉलोअप प्लान हमने देखा। उसके बाद कैरियर्स आ जाते हैं इसके कि कैरियर्स को हमने सबसे पहले आइडेंटिफाई करना होता है कि कौन कौन से कैरियर्स हैं। कल्चरल एंड सीरोलॉजिकल एग्जामिनेशंस करनी होती है हमने, ठीक है, आइडेंटिफिकेशन करनी होती है कैरियर्स कौन कौन से हैं, ठीक है। नेक्स्ट हमने उनका ट्रीटमेंट करना होता है और कैरियर्स के ट्रीटमेंट के लिए हम उनको एम्पीसिलिन या इमोक्सिसिलिन देते हैं और इसके अलावा हम प्रोबेनिसिड ऐड करके देते हैं उनको, ठीक है। ट्रीटमेंट हमने क्या किया था, जो केसेस थे उनका ट्रीटमेंट हमने फ्लोरोक्विनोलॉन से किया था। कैरियर्स का हमने ट्रीटमेंट जो है वो किसके साथ करना है, एम्पीसिलिन एंड अमोक्सिसिलिन प्रोबेनिसिड के साथ। फिर हमने सर्जरी करनी होती है कोलेसिस्टेक्टमी जो कि क्रोनिक कैरियर्स होते हैं उनकी, ठीक है, गॉल ब्लैडर क्योंकि उसके अंदर क्रोनिक कैरियर्स होते हैं इस वजह से हमें सर्जरी करनी होती है। गॉल ब्लैडर को रिमूव कर देते हैं और साथ साथ एम्पीसिलिन की थेरेपी देते रहते हैं। फिर सर्वाइलेंस करना होता है फोर्थ नंबर पर, ठीक है। और इसके अलावा हमारे पास सिक्स नंबर पे यह है कि हम उनकी जो है फिफ्थ नंबर पे हेल्थ एजुकेशन उनको करनी है कि प्रॉपरली हैंड वॉश करें और ये हाइजीनिक कंडीशंस यूज़ करें। फिर सेकंड हमारे पास कंट्रोल ऑफ सैनिटेशन आ जाता है, ठीक है। ये हमारे पास हो गया कि हमने किस तरह से जो है आ, करना है the reservoir को कंट्रोल। सेकंड हमारे पास कंट्रोल ऑफ सैनिटेशन है, ये हमारे पास जनरल चीज़ें आ जाती हैं कि ड्रिंकिंग वाटर सेफ होना चाहिए, फूड हाइजीनिक कंडीशंस होनी चाहिए, पर्सनल हाइजीनिक होनी चाहिए, ठीक है, कंडीशंस, हेल्थ एजुकेशन होनी चाहिए, सैनिटेशन प्रॉपर होनी चाहिए। ये चीज़ें हम पढ़ते आ रहे हैं कि हम कॉमन सी इसमें लिख देंगे। फिर इम्यूनाइजेशन ये है कि हम इम्यूनाइजेशन से हंड्रेड परसेंट तो इम्यूनाइजेशन प्रॉपर नहीं हो जाती प्रिवेंशन। इंडेमिक एरियाज़ में हम इसको देते हैं जहाँ पे इंडेमिकली हमारे पास साल्मोनेला टाइफाइड प्रेजेंट है वहाँ पे देते हैं। हाउस होल्ड कॉन्टैक्ट्स जो होते हैं उनको देते हैं इम्यूनाइजेशन और वो लोग लोग जिनको रिस्क होता है उनको हम ये इम्यूनाइजेशन करवाते हैं। टू डोजेज़ होती हैं ज़ीरो पॉइंट फाइव एम एल की, वो हम दे देते हैं और हर सा हर तीन साल बाद हम बूस्टर डोजेज़ देते रहते हैं उन लोगों को जो रिस्क में होते हैं, जो हाउस होल्ड कॉन्टेक्ट्स होते हैं और जो इंडेमिक एरियाज़ में रह रहे होते हैं। So this was all about the topic of typhoid fever, जिसको हम एंटेरिक फीवर भी कहते हैं। इसके बाद हम थोड़े से एम सी क्यूज़ डिस्कस कर लेते हैं जो आ सकते हैं कि फ्लैजुलर एच एंटीजन जो होती है वो साल्मोनेला टाइफाई की वो होती है, ठीक है, एच एंटीजन होती है, ओ एंटीजन होती है, वी आई एंटीजन होती है, ठीक है। ये हमारे पास साल्मोनेला टाइफाई की एंटीजन्स होती हैं। जो फ्लैजुलर एच एंटीजन होती है उसका मतलब ये होता है कि पास्ट इन्फेक्शन था, उसको उसको इम्यूनिटी है बाय द पास्ट इन्फेक्शन, अगर ये आ, हमारे पास होगी, ठीक है। अगर तो हमारे पास ओ एंटीजन के अगेंस्ट एंटीबॉडी है तो it is a somatic antigen, और इसका मतलब ये होता है कि एंटीजन जो है ना हमारे पास ए, मतलब ये एक्टिव इन्फेक्शन है। एक्टिव इन्फेक्शन अगर होगा तो ओ एंटीजन प्रेजेंट होगी, ठीक है। और अगर हमारे पास virulence V I antigen present होगी तो इसका मतलब कैरियर स्टेट है। तो ये बात याद रखनी है, अगर ओ एंटीजन है इसका मतलब एक्टिव स्टेट में है, अभी अभी एक्टिव इन्फेक्शन चल रहा है। अगर विरुलेंस है हमारे पास इसका मतलब वो कैरियर स्टेट में है। अगर उसकी फ्लैजुलर एट एंटी एच एंटीजन के अगेंस्ट एंटीबॉडीज़ हैं तो इसका मतलब कि immunity by the past infection है। उसके बाद आइसक्रीम में जो है ना ये हमारे पास वन मंथ तक रहता है और आफ्टर फोर ट्वेंटी फोर आवर्स जो है ये फूड पॉइजनिंग करता है और मिल्क में ये मल्टीप्लाई करता है और उसका कलर चेंज नहीं करता, ठीक है। टेस्ट हम इसमें करवाते हैं blood culture, stool culture, urine culture, antibodies. Gold standard की अगर बात की जाए तो blood culture is a gold standard test, ठीक है। और विडाल टेस्ट जो होती है उसकी सेंसिटिविटी जो है वो लो होती है, फॉल्स पॉजिटिव भी आ जाता है, इस वजह से हम उसको यूज़ नहीं करते, ठीक है। टू सैम्पल्स हमने लेने होते हैं वन वीक और फिर टू वीक पे। टाइफीडॉट टेस्ट होता है जिसमें हम आई जी और I G N N bodies antibodies check करते हैं, ठीक है। और टाइफीडॉट एम होता है और टाइफीडॉट रैपिड होता है, ठीक है। और टाइफीडॉट रैपिड अगर हमने जल्दी से पंद्रह मिनट में डिटेक्शन करनी है तो टाइफीडॉट रैपिड टेस्ट हम देखते हैं जिसमें हम आई जी टी I G M antibodies देखते हैं, ठीक है।
So this was all about the topic typhoid fever.